आज चार में के दिन हमारे पास शाम में नियर्चॉप मेडिकल कॉलिज से जो टेस्टिंग की रिपोर्ट भीजी थी उसमें से एक रिखती जो जो जोगिंदनगर एरिया से बिलॉंग करता है सबतेसिल मक्रेडी से उसके रिपोर्ट पॉजिटिव आई है कोरोना वाइरस के उसके बसचात हमने आदेश SDM को दे दिये हैं और SDM वहां पर पॉरी एरिया को कॉड़न आफ कर रहे हैं जो स्टैंडर्ड अपरटिंग प्रोसीजर है गवर्मेंट का उसके अनुसार उस पॉरे एरिया को जहां पर उसका घर है और तीन किलोमेटर के रेडियस में इस पॉ का उसको बफर जोन गोशित किया जाएगा वहां पर भी रिस्ट्रिक्टेड मोमेंट रहेगी इस पूरी एरिया को कंटेन करने के लिए अब हमारा टार्गेट रहेगा कि वहां से उसका स्प्रेड ना हो और वहां पर जितने भी लोग हैं उनकी कॉंटक ट्रेसिंग हमारी शुरू हो जाएगी जो टीम घटित की गई है जिसमें कि पुलिस की टीम है मेडिकल डेपार्टमेंट की है एड्मिस्टेशन की टीम है यह सब मिलकर वहां पर कॉंटक ट्रेसिंग करेंगे उस व्यक्ति का किन की लोगों के साथ संपर्क आया है कौन से लोगों से पुछा आपका उस व्यक्ति के साथ संपर्क आया है नहीं आया और उसके आधार पे उनकी सैंपलिंग ली जाएगी उनको सभी को स्टिक्ट हों कॉरंटाइं में रखा जाएगा सैंपलिंग लिये जाए की और सैंपल के रिजल्ट के अनुसार आगे की कारवई की जाएगी इसमें यह जो व्यक्ति आया है यह जो जानकर हमें मिली है उसके अनुसार यह दिल्ली से आया है 29 को 29 अफ एप्रिल को यह हम पर पहुंचा है अपने घर पे और तब से उसने अपने आपको होम कॉरंटाइं में रखा है हमारे टीम्स ने भी उसको मॉनिटर किया है जब ही उसका ट कॉरंटाइं में रखा जा रहा है और अगर उनमें कोई सिंटम्स डेवलाप होते हैं तो उनके सेंपल्स कलेक करके सेंपलिंग की जा रही है तो आगे कारवाई भी उसके अनुसार की जाएगी अभी जो इनिशली पता चला है उसमें की व्यक्ति जो है स्ट्रिक्ट होम कॉ पर आने वाले दिनों में हम पूरी इसकी कांटाक्ट ट्रेसिंग करेंगे दिल्ली से भी उसके ट्रेस करेंगे कि कहा दिल्ली पर रहा है और वहां की जानकरी इनिशली को वहां बेजी जाएगी